Hello and welcome to cook with Premlata. आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं मसाला soyabean बना रही हूँ। तो soyabean को बनाने के लिए सबसे पहले तो पानी गर्म करना है। तो जैसे पानी गर्म हुआ तो उसमें नमक डाल देना है। नमक इस हल्का ही डालना है आपको। तो मैंने आधा चम्मच से भी कम डाला है, मतलब एक तिहाई डाला है। और उसके बाद उसमें soyabean को डाल देना है गर्म पानी में और उसको उबलने के लिए रख देना है। थोड़ा सा उबाल आए तो पानी बंद कर देना है गैस को, और गैस उसको पानी को छानना नहीं है, थोड़ा देर के लिए उसमें रखना है ताकि वो सारा सॉफ्ट हो जाए। और उसके बाद दूसरी तरफ मैंने छौंका का तैयारी किया है। तो उसके लिए मैंने तेल गरम कर लिया है। तो तेल गरम करते ही जीरा, तेज़पत्ता उसमें डाला है और ढेर सारा प्याज डाला है। तो आप चाहें तो प्याज पीस के भी डाल सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने खाली काट के ही डाला है। और ये soyabean है जो मैंने छान लिया है, एक तरफ मैंने दिखाया है। और ये अदरक लहसुन और प्याज का, और ये थोड़ा सा प्याज भी है, आधा प्याज मैंने इसमें डाला है। टमाटर, अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट है और टमाटर को भी मैंने प्यूरी कर दिया है, आप चाहे तो काट के डाल सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से भूनना है और साथ में नमक डाल दूँगी। तो नमक अपने हिसाब से आप डालिएगा, soyabean में नमक डाला हुआ है तो वो पानी आप फेंकिएगा नहीं, जो पानी को soyabean में मैंने यूज़ किया था वैसे वो पानी फेंका नहीं जाता है, वो बहुत विटामिन वाला पानी होता है। तो ये देखिए ये सब्जी मसाला है और आप चाहे तो धनिया जीरा का पाउडर जो मिक्स करके मैं भून के रखती हूँ वो भी डाल सकते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच गरम मसाला भी डाला है। तो इस तरह से इसको अच्छी तरह से तेल निकलने तक इस, इस तरह से भूनना है। और जब अच्छी तरह से भुंजा जाए मसाला तो ये सारा soyabean उसमें डाल देना है। तो और उसके बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और बस पानी डाल देना है और उबाल आने के बाद धनिया से गार्निश करना है। और बस इसी तरह से इसको बनाना है। और ये बहुत ही tasty और बहुत ही प्रोटीन युक्त सब्जी है, तो इसको बनाइए, फैमिली को खिलाइए, बच्चों को खिलाइए और टिफ़िन में भी ले जा सकते हैं, आसानी से कैरी कर सकते हैं। तो इसी तरह से बनाइए और किसी भी चीज़ रोटी चावल के साथ इसको अच्छा आसानी से खाया जा सकता है। और बस thanks for watching my video. इसी तरह से बनाइए, धनिया से ज़रूर गार्निश करिए, धनिया का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। कस्तूरी मेथी मत डालेगा, इसमें मेथी नहीं अच्छा लगता है, तो धनिया ही आपको डालना होगा। बस ये देखिए उबाल आ गया, धनिया मैंने डाल दिया है। बस इसी तरह से गर्मा गर्म सर्व करिए। Thanks for watching my video, bye.